Aamne Saamne में आपका स्वागत है। मैं विश्वेंदु जयपुरिया। देश की वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने आज बजट पेश किया है, आम बजट, जिसको लेके आम लोगों में बहुत उत्सुकता थी। सबसे अधिक उत्सुकता मिडिल क्लास को थी कि इस बजट में इस बार क्या रहने वाला है, टैक्स को लेकर, जरूरी सामानों को लेकर, खासकर महंगाई को लेकर, क्योंकि लॉकडाउन के बाद देश की अर्थव्यवस्था को गहरी चोट पहुंची थी, जिसके बाद यह बजट अपने आप में बेहद खास हो गया था। ऐसे में स्टूडियो में मेरे साथ इस प्रोग्राम में चर्चा के लिए भाजपा प्रदेश कार्य समिति सदस्य भैया अभिमन्यु प्रसाद और सीपीएम के जिला सचिव गणेश कुमार सीटू जी मौजूद हैं। आप दोनों का स्वागत है। सबसे पहले भैया अभिमन्यु जी, आपसे समझना चाहेंगे बजट की खासियत क्या है, इसको कैसे, क्योंकि बीजेपी के लोग कह रहे हैं कि ये बाहुबली बजट है और आम लोगों का बजट है, तो इसे कैसे ही आम लोगों का बजट आप कहेंगे?
देखिए, जो इस बार का जो बजट है, अगर आप हम लोग पिछली बार के बजट को देखते हैं या इस बार का जो बजट है, तो इस बार जो देश और दुनिया जो है कोरोना महामारी से जो गुजरा है या जो गुजर रहे हैं, और इसमें जो आर्थिक नुकसान हुआ है नीचे स्तर से लेके ऊंचे स्तर तक, इस परिस्थिति में जो अभी का हमारी जो वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन जी ने जो बजट पेश किया है, वो सही में वो जो है काबिल तारीफ़ है। और आप गौर करके देखें कि इसमें, इस बजट में हिम्मत दिखाया गया है, देश को संभालने का हिम्मत दिखाया गया है। ये बजट को आप ये सिर्फ बजट मत समझिए, ये बजट इस विपरीत परिस्थिति में ये जो बजट दिया गया है, ये सही में भारत देशवासियों के लिए एक बहुत बड़ा हिम्मत दिया गया है इस बजट में। और ये बजट जो है, ये हम लोगों का जो अर्थव्यवस्था जो पूरी तरह से चरमरा गया था कोरोना के वजह से, वो बहुत हद तक पटरी पे आएगा।
गणेश सीटू जी, इनकी बातों से आप कितना सहमत हैं?
हाँ, नहीं, सहमत नहीं। देखिए, ये ठीक है, परिस्थिति तो बहुत भयंकर थी, लेकिन इसको आपको देखना होगा कि आज़ादी के बाद ये पहला बजट है जिसमें 54 सरकारी कंपनियों को बेचने का बजटीय प्रावधान है। आप याद कीजिए 2013 में भारतीय जनता पार्टी FDI का विरोध करती थी। अभी इस बजट में ये जो बीमा, अभी आपको सबसे अधिक अगर इनकम कोई दे रहा है तो LIC आपको दे रहा है। LIC में इसके पहले 27% थी, भाजपा आई उसको 49 कर दी, अबरी 54 कर दी, 74 कर दी, 74% कर दी। LIC को समझने के लिए आपको एक बात छोटा सा समझना होगा कि अभी ये जो हमारा 13 फिफ्थ ईयर प्लान चल रहा है 17 से 22, इस 17 से 22 में सिर्फ LIC 28,01,483 crore रुपया गवर्नमेंट को दी है। अभी जो हमारा फिर अभी ख़त्म होगा 20-21, इसमें सरकार को लाभांश दी है 2,697 करोड़ रुपया। और अभी जब देश की स्थिति खराब थी तो सरकार ने LIC को बोला कि थोड़ा इसको तुम ठीक करो, NHI road को, उसको 1,40,000 करोड़ दिया। कौन दिया? LIC दिया। अभी हमारा रेलवे की स्थिति खराब था, उसको सरकार बोले कि 1,50,000 करोड़ रुपया दो, अभी LIC दी है। आप बताइए, उसी तरह आप देखिए कि जैसे रिलायंस भी तो इंश्योरेंस करता है, कितना पैसा सरकार को दिया, जिसको कि कितना टैक्स माफ किए। इसी बजट में, अगले बजट में उनको जो टैक्स का छूट दिया गया था वो कोरोना को देखते हुए एक साल उसको और बढ़ा दिया गया, उनको छूट दिया गया। लेकिन अभी आप बोल रहे थे किसान की बात, आप बजट उठाइए, अगले बार था 1,54,000 करोड़, अब 1,48,000 करोड़, 6,000 करोड़ घटा दिया गया। तो किसान को क्या फ़ायदा होगा? उनका आय दुगना होगा, तिगुना होगा। और एक बात आपको समझना होगा, ये बजट किसान का, मजदूर का मत बोलिए, ये बजट देश का है। और आपको एक चीज़ मानना होगा कि कोरोना काल में हमारे देश में बेरोजगारी बहुत भयंकर बढ़ी है, तो सरकार इस पूरे बजट में रोजगार कहाँ से पैदा होगा? अभी एक सबसे बड़ा चीज़ था, वो था आपका मनरेगा। मनरेगा में अभी हम लोग को चाहते थे कि 100 दिन का मिलता है काम, उसको बढ़ाकर 150 दिन कर दिया जाए, क्योंकि बहुत सारा माइग्रेट लेबर लोग भी घर आए हैं, मजदूरों की संख्या बढ़ गई। और 19 में जो पैसा दिया गया था 71,000 करोड़ रुपया मनरेगा को, 20 में दिया गया लगभग 57,000, अब उसको भी घटा दिया गया। तो ये जो बजट है, ये बजट देश के का जो स्थिति है उस स्थिति को उबारने का स्थिति नहीं है, माने और आप उसको कर्ज में फंसने का स्थिति है। इससे देश अभी आप जैसे अभी बोल रहे हैं हेल्थ और एजुकेशन के लिए 1,226 करोड़ रुपया सेस की ज़रूरत है। ठीक है, पैसे की ज़रूरत है, लेकिन पैसा हम अपना घर का सामान बेच के लाएंगे ये उचित नहीं। एक बात और इसमें है कि हमारा जितना भी पब्लिक सेक्टर यूनिट के लिए बहुत पहले 1953 से जो ज़मीन एक्वायर हुआ था, अभी आपके बगल में HEC है, बोकारो स्टील सिटी देख ले, उसका बहुत सारा ज़मीन खाली है जो सरकार का। अब सरकार बोलती है उसको बेच के हम पैसा लाएंगे,
ये सरकार पे सवाल उठा रहे हैं इस बजट पे। ये कह रहे हैं कि ये सरकार ने LIC का IPO निकालने की बात की है, IDBI bank का शेयर बेचने की बात की है, शिपिंग कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया उसके शेयर बेचने की बात की है।
देखिए,
तो इनका कहना है कि जो बड़ी बड़ी सरकारी कंपनियां उसको अगर इस तरह से बेचा जाए तो ये गलत है।
सबसे पहले तो हम बताना चाहेंगे कि हमारे सीटू जी बड़े भाई हमेशा देश के विरोध वाले राजनीति में रहे हैं <clears throat> तो विपक्ष में बोलना इनका काम है, इनके आदत में है। और देश जो है वो बहुत सेंटीमेंट के आधार पे व्यापार बजट नहीं चलता है, परिस्थितियों के मुताबिक बजट होता है कि हमें किस चीज़ में पैसा खर्च करना है और इस साल हमको किस में हमको ज़्यादा पैसा लगाना है, किस में कम पैसा लगाना है। इन्होंने कहा कि मनरेगा में बजट कम हो गया है, तो जब आप ओबियस है कि अगर हम लोग किसी प्रोग्राम में पैसा दिए, बजट में हम लोग प्रावधान किए मनरेगा का, इस साल उसमें 10 रुपये का ज़रूरत था दिए, अगला साल हमको 12 रुपये का ज़रूरत था, 12 रुपये दिए, मेरा काम खत्म हो गया, उसका बजट खत्म हो गया, तो उसमें पैसा कम हो जाएगा। जब मेरा कोई भी काम जो है अगर समाप्त हो जाएगा तो ज़बरदस्ती क्या उसमें 12 रुपये की जगह फिर हम 18 रुपये दे दें उसको, वो पैसा फिर किसी दूसरे जगह लगेगा। इस देश में और भी बहुत सारा काम है और बहुत सारी योजनाएं आती हैं। और जैसा कि ये बता रहे थे कंपनियों के बारे में, तो कंपनियों का भी जो अगर हम लोग लेखा जोखा देखेंगे तो वक्त बेवक्त साल दर साल उसका कहाँ आवश्यकता है। इस हमारा कोई कंपनी मेरा बहुत प्रॉफिट कर गया, मैं एक कंपनी का मालिक हूँ, मेरा कंपनी जो है काफ़ी प्रॉफिट किया है, तो इसका पैसा फिर हमको कहाँ लगाना है। हम आज किसी व्यापार से 100 रुपया कमाए हैं तो इस 100 रुपया में 25 रुपया हमको कहाँ लगाना है, ये निर्णय होता है। ये अगर हम उस पैसे को उसी तरह छोड़ दें, इनका कहना है कि LIC जो है वो काफ़ी ज़रूरत से ज़्यादा लाभ देने वाली कंपनी है, मानते हैं इस बात को? क्या उस लाभ को उसी जगह छोड़ दें? क्या उससे देश चलेगा? हमको उस लाभ को भी कहीं लगाना होगा ना, जिससे कि और पैसा जनरेट हो, फिर दूसरा काम हो। इसी तरह से अन्य भी कंपनियां हैं जो हमारी लाभ वाली कंपनियां, जैसा कि ये बता रहे थे, तो हम लोग एक्सेप्ट करते हैं कि वो लाभ वाला कंपनी है, तो अभी तो उसका पैसा फिर वैसे कंपनियों में लगाया जा रहा है जिसको कि कुछ वित्तीय सहायता की ज़रूरत है, या ऐसा कोई मेरा कंपनी है जिसमें कि उस पैसे को हम लगाएंगे तो वो और पैसे को जनरेट करेगा। जब ज़्यादा पैसा जनरेट होगा तो देश के बजट में काम आएगा, देश हित में काम आएगा। और उसी परियोजना के मुताबिक चल रहा है, बजट भी ऐसा ही होता रहता है। अब अगर किसी कंपनी का लाभ को अगर वहीं छोड़ दे तो फिर लाभ का मतलब क्या रहता है?
सीटू जी, ये जो पैसे लगाने वाली बात है, कंपनियों के जो IPO लाने की बात है, इसको ये सरकार की दूरदर्शिता बता रहे हैं।
नहीं, दूरदर्शिता कैसे? आप अभी तो हम आपको बोले ना, हमको एक छोटा सा बात बता दीजिए, LIC ने 13 फिफ्थ ईयर प्लान में इतना दिया, रिलायंस कितना दिया? अभी आप 74% कर दिए, इसका मतलब क्या हुआ? पहले 100 रुपया अगर फायदा होता था तो 51 रुपया LIC के पास रहता था और 49 रुपया दूसरे के पास जाता था। अभी 100 रुपया फायदा होगा तो 74 रुपया प्राइवेट कंपनी में जाएगा, जो सरकार को 1 रुपया का अनुदान नहीं देती है और 26 रुपये आपके पास रहेगा। आज जो अभी आपको बोले कि भारत सरकार ने एक योजना शुरू किया है, भारतमाला। भारतमाला योजना के तहत 6 लेन 8 लेन रोड बनाना, LIC को जिम्मेवारी दिया कि इसमें आपको 1,40,000 करोड़ देना, वो दिया। अगर LIC का इनकम घट जाएगा, कल सरकार बोलेगी कि आपको 1,40,000 करोड़ देना, तो दे पाएगा
इसमें थोड़ा सा हम बीच में रोकते हैं, समझने वाली बात है कि अगर LIC का पैसा दिया गया तो उसका जो कैपिटल है उसको तोड़ करके नहीं दिया गया, LIC जो लाभ कमाया है उसको दिया गया। किसको दिया गया? क्या कोई प्राइवेट आदमी को दिया गया? अगर ये बात कर रहे हैं NHI, तो NHI हम ही लोग का है, उस पर सड़क है, लोग चलते हैं, गाड़ियाँ चलती है, परिवहन होती है। अगर उस पर अगर कुछ पैसे का आवश्यकता है और हमारे एक कंपनी में हमारा लाभ पड़ा हुआ है, उसको अगर हम किसी दूसरे में लगाएं तो कहाँ गलत है? ये बात बता रहे हैं ठीक, लेकिन उसको ये दूसरे तरीके से बता रहे हैं। व्यापार और अर्थव्यवस्था ऐसे नहीं चलती है। और रही बात कि ये जो बार बार कह रहे हैं कि प्राइवेट कंपनियों को लाभ पहुंचाने का बात है, तो आप बताइए कि भारत देश में ऐसा कंपनी कोई है कि जो अपना कमाई का जो है कर वो सरकार को नहीं देती हो? क्या कोई भी ऐसा भारत देश में कंपनी या कोई नौकरी वाले या कोई भी ऐसा व्यक्ति जो रोजगार प्राप्त करते हैं, जो कमाई करते हैं, क्या वो टैक्स नहीं देते हैं? जितना उनका टैक्स बनता है देते हैं, तभी तो कंपनियां भारत में है। अगर वो टैक्स नहीं देगी तो ब्लैक लिस्टेड हो जाएगी, चाहे सरकार किसी की रहे। मान लेते हैं इन्हीं की सरकार है और वो कंपनी टैक्स अगर नहीं देगी तो क्या उसको व्यापार करने देंगे? ये समझने वाली बात है।
इस पे आप कुछ कहना चाहेंगे?
नहीं। देखिए, टैक्स अलग चीज़ होता है, लेकिन सरकारी कंपनी जो है अभी एक बने फर्स्ट फिफ्थ ईयर प्लान से लेकर के 13 फिफ्थ ईयर प्लान आप उठा लीजिए, ये कोई मामूली बात नहीं है, है ना। 13 5 65, 65 साल का बात है। 65 साल में आप जरा प्रूव कीजिए कि कोई भी प्राइवेट कंपनी, इवन की टाटा की बात हम कर रहे हैं, फिफ्थ ईयर प्लान में 5 रुपया दिया। कोई भी कंपनी टैक्स तो देना होगा, क्योंकि आप हमारे यहाँ बिजनेस कर रहे हैं, टैक्स देना होगा। टैक्स देना अलग चीज़ है, अपने इनकम का लाभांश देना अलग है चीज़।
देखिए ये बात को स्वीकार कर रहे हैं, ऐसा नहीं है, ये बात को स्वीकार कर रहे हैं, लेकिन मैंने पहले भी कहा था चूंकि ये विपक्ष में रहे हैं तो इनको विपक्ष वाला ही ये इनका बयान बराबर आएगा।
नहीं, विपक्ष की
और रही बात जहाँ तक हम लोग आज जो चर्चा के लिए बैठे हैं, तो आज हम लोगों का चर्चा है जो इस बार हमारे देश के वित्त मंत्री श्रीमती निर्मला सीतारमन जी जो इस बार जो है बजट पेश किया है, उस पर हम लोग चर्चा पे बैठे हुए हैं। क्या ये बताएं कि इस बार का जो ये भी बता रहे थे कि किसानों के हित में नहीं है, अभी पेट्रोल पे आप देखे होंगे समाचार में 4 रुपया पर लीटर का सरचार्ज लगाया गया, वो सरचार्ज सरकार पेमेंट करेगी, हाँ वो सेस जो है वो जनता नहीं देगी।
एग्रीकल्चर सेस लगाया गया
लेकिन पेट्रोल का जो कमाई है अगर 100 रुपये का है, उसमें 4 रुपया का कमाई जो है उसके लिए प्रावधान किया गया, क्या ये किसान का हित नहीं है?
कंपनी।
हम लोग बात करते हैं स्वास्थ्य के बारे में बात कर रहे थे। इस बार पहली बार जब कोरोना का प्रवेश हुआ हमारे भारत देश में, तो कोरोना जांच का सिर्फ 2 सेंटर था। सीटू जी, आपको मैं जानकारी के लिए बता दूं कि इस बार 200 से ऊपर कोरोना जांच का सेंटर भारत देश में है। और इस बार के बजट में मैं धन्यवाद देना चाहूँगा अपने माननीय वित्त मंत्री जी को कि उन्होंने हर एक ब्लॉक स्तर पर अस्पताल खोलने का निर्णय लिया है। ये तो बहुत बड़ा स्वागत योग्य कदम है। अब ऐसे महामारी में, कोरोना जैसे महामारी में कि जो देश और गांव और ब्लॉक नहीं देखता है, तो अस्पताल की आवश्यकता हर एक जगह है। चिकित्सा की सुविधा सब जगह होनी चाहिए, स्वास्थ्य केंद्र सब जगह होना चाहिए। और इस बार इस बजट में यह प्रावधान किया गया है कि ब्लॉक स्तर पे भी जो स्वास्थ्य का सुविधा है उसको कोरोना के मद्देनज़र और अपग्रेड किया जाएगा। इससे बड़ा बात और क्या हो सकता है। अभी तो हम लोग अभी बुरी तरह से कोरोना महामारी के दौर से गुजर रहे हैं। तो इसमें इस बार जो है, अगर हम लोग कोरोना के महामारी से गुजर रहे हैं तो हम लोगों का भी टारगेट है कि हम लोग इससे कैसे बाहर निकले, ना कि इसमें टारगेट ये बनाएं कि वो इतना पैसा नहीं दिया तो वो कितना कहाँ ले गया। ये अभी करने का समय नहीं है।
लेकिन भैया मनु जी, आपसे समझना चाहेंगे, आम आदमी जो है, जो मध्यम वर्गीय है, उसको बहुत उम्मीद था सरकार से कि टैक्स स्लैब जो उसमें कुछ रिबेट मिलेगा, क्योंकि एक साल पूरा उनका भी बेकार गया कोरोना की वजह से, लॉकडाउन की वजह से।
विश्वेंदु जी, मैं आपको जानकारी देना चाहता हूं कि इस विपरीत परिस्थिति में भी जो टैक्स का स्लैब, जो पिछले वित्तीय वर्ष में जो टैक्स का स्लैब था, वही टैक्स का स्लैब को इस बार भी रखा गया है। इसमें किसी तरह का कोई बदलाव नहीं किया गया है कि जिससे लोगों को कोई
इस बार आप लोगों ने पीएफ के ब्याज दर पर भी इंटरेस्ट लगा दिया, वो इस बार लोगों को चुभेगा बहुत।
2.5 लाख जिसका पीएफ 2.5 लाख से बेसी है उस पर भी उनको इंटरेस्ट लगेगा, जो आज तक ये काम एक कभी नहीं हुआ।
हाँ हाँ, इंटरेस्ट लगेगा, आज तक ये कभी नहीं हुआ था।
ये एक ज़रूरत है। अगर चलिए आज तक अगर नहीं लगा और आज तक नहीं लगा तो ये भी तो एक तारीफ की बात है ना कि पिछले साल तक जब तक आवश्यकता नहीं था तब तक कर नहीं लगाया गया। मैं यही समझाना चाह रहा हूँ कि कोई भी अगर नया कर अगर कहीं भी अगर इम्प्लीमेंट हुआ है तो इसको विफलता से नहीं जोड़े, आवश्यकता से जोड़े। इसको बात को समझना पड़ेगा।
सीटू जी, ये आवश्यकता की बात आपको लगती है ये?
नहीं, एक चीज आवश्यकता नहीं। अभी एक बात देखिए, ये पीएफ पे टैक्स ले रहे हैं किससे, जो सरकारी नौकरी कर रहे हैं,
सरकारी नौकरी कर रहे हो।
12 माने एक साल में 12 दिन का सैलरी ये लिए हैं कोरोना के नाम पर। एक साल में 4 डीए, आप डीए समझते हैं ना, 4 डीए ही लिए हैं।
तो पैसा कहाँ जाएगा? हम अपना सैलरी भी एक दिन का आपको दे महीना में, हम 3 महीना में हमारा जो डीओ बढ़ता उसको भी आपको दे दे, साल का 4 डीओ भी दे दे, उसके बाद आप हमसे फिर ले कि आपका पीएफ बढ़ा उस पर भी टैक्स लीजिए।
सीटू जी, ये तो आप बहुत छोटी बात कर दिए कि 4 दिन का सैलरी और 1 दिन का डीए। अभी जो विपरीत परिस्थिति में देश के सारे देशवासियों ने खुल करके योगदान दिया है हमारे इस कोरोना महामारी से निकलने के लिए, आप 4 दिन की सैलरी की बात करते हैं। इस भारत देश में ऐसे ऐसे लोग हैं जो अपना 30-30 दिन का भी सैलरी जो है कोरोना से निकलने के लिए राहत कोष में जमा किए हैं। तो ये योगदान जो है, ये जो अगर 4 दिन का सैलरी आपके कहने के अनुसार, अरे 12 दिन आपके कहने के अनुसार अगर किसी ने दिया है तो वो देश को दिया है, ना कि किसी के खजाने में भरा है, किसी के पॉकेट में दिया है, देश हित के लिए दिया है।
भाई आप 4 दिन 12 दिन भाई, फिर हम ही से टैक्स क्यों लिया जाए?
कर्तव्य बनता है।
एक तरफ कॉर्पोरेट
भारत देश के वासी जो हैं, भारत देश के वासी हैं तो टैक्स भी तो भारत देश के वासी को ही देना पड़ेगा और भारत देश को ही देना पड़ेगा।
तो भाई, तो फिर नहीं, व्यापारियों का आप टैक्स माफ क्यों कर रहे हैं?
इसको अन्यथा क्यों ले रहे हैं आप?
एक साल फिर एक्सटेंड कर दिए, वो भी तो देश का रहने वाला मुट्ठी भर लोग हैं।
फिर समझने का बात वहीं पे है, आवश्यकता है, आवश्यकता है बड़े व्यापारियों का टैक्स माफ।
1,54,000
अगर आपके कहने के अनुसार कि जो आप बता रहे हैं, ऐसा तो नहीं लगता है कि पूरा टैक्स माफ कर दिया गया है।
पूरा नहीं, एक साल फिर एक्सटेंड कर दिया गया,
अभी कोरोना के चलते हर एक चीज़ में राहत दिया जा रहा है।
तो वर्कर को भी राहत
अगर
तो फिर मिडिल
दीजिए,
अगर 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 मिडिल
क्लास को राहत क्यों नहीं? मिडिल क्लास को राहत क्यों नहीं? मिडिल क्लास को सबसे ज़्यादा उम्मीदें थी इस बार, उनको राहत क्यों नहीं?
नहीं, मिडिल क्लास को राहत है, मिडिल क्लास को राहत है।
परेशानी में तो है मिडिल क्लास।
आप वही बात हम बता रहे हैं कि जो टैक्स का किसी प्रकार का कोई बदलाव नहीं होना, जो पिछले साल हम जिस पोजीशन में थे, इस कोरोना के कारण, इस महामारी के कारण हम भी आज यथावत उसी जगह पे हैं। इसमें किसी तरह का बदलाव नहीं करना भी एक बहुत बड़ा राहत है। अगर यही किसी तरह से हाइक हो जाता या टैक्स के स्लैब में बदलाव होता तो अब कहा जा सकता था परिस्थितियाँ बिल्कुल वही हैं जो पिछले वर्ष था, और कहीं से भी आप देखेंगे इसका दूरगामी परिणाम निकलेगा, अच्छा परिणाम निकलेगा और काफ़ी सुंदर व्यवस्था जो है बनाया गया है इस बार बजट में। और जिस तरह का प्रावधान इसमें किया गया है, किसान के लिए किया गया है, स्वास्थ्य के लिए किया गया, व्यापार के लिए किया गया है, ये काफ़ी देश के हित में काफ़ी व्यवस्थित बजट है ये।
मिडिल क्लास की अगर बात करूं तो लॉकडाउन जो लगा उसमें मिडिल क्लास जो भी परिवार है उनको बहुत परेशानी हुई। अब मैं आपको एक एग्जांपल दूं कि शहर में चाहे वो विधायक मनीष जायसवाल हो या कोई स्वयंसेवी संस्था हो, सारे लोग भोजन पानी की व्यवस्था करके लोगों के बीच बांट रहे थे। उनके घर पे भी कार्यक्रम चल रहा था जहां लोग को रोज़ खिला पिला रहे थे। लेकिन मिडिल क्लास ही ऐसा वर्ग है जो किसी के घर ना जा सकता है खाने के लिए, ना हाथ फैला सकता है। सबसे दिक्कत में वही रहा, कईयों की नौकरी भी छूट गई, लेकिन सरकार कभी सोचती नहीं है। तो इस बजट में ऐसा कोई प्रावधान किया गया, आपके हिसाब से क्या प्रावधान किया गया?
मैं आपकी बात से मैं सहमत हूँ कि कोरोना का महामारी के जो दौर में मिडिल क्लास क्या, जो निम्न आय वर्ग के भी लोग हैं और जो उच्च आय वर्ग के भी लोग हैं, परेशानी सभी को हुई। भारत देश में हुई, विदेशों में भी हुई और दूसरे अन्य देशों में भी परेशानी सबको हुई, ये स्वीकार है।
नहीं, मिडिल क्लास की बात अलग है, मिडिल क्लास की बात अलग है।
और रही बात मिडिल क्लास का, तो अभी आप देख रहे होंगे कि जो इस बार का बजट है, हम आपको जो बता रहे हैं कि मिडिल क्लास वाले लोग को काफ़ी राहत दिया गया है, सुविधाओं के को दिया गया है।
हाँ हाँ,
तो ये सब एक पार्ट है हमको इस विपरीत परिस्थिति से बाहर निकलने का। कहीं से किसी प्रकार का कोई कर नहीं लादा गया है, किसी प्रकार का कोई अन्य तरह का टैक्स का स्लैब नहीं दिया गया है कि जिससे उनको दिक्कत हो।
सीटू जी सहमत हैं आप इस बात से?
नहीं, अब तो क्या सहमत क्या होना, इस बजट में सोना सस्ता कर दिया, मसूर दाल महंगा कर दिए, सोना सस्ता कर दिया, खाने वाला तेल महंगा कर दिया, तो ये तो मिडिल क्लास के ऊपर ना पड़ेगा सब कुछ मिडिल क्लास। अभी आपको नहीं, अभी जो कृषि की बात बोल रहे हैं, अगले बार से इस बार कृषि बजट में 6,000 करोड़ घटाया गया, जबकि बढ़ाना चाहिए। ये बजट अभी देख रहे हैं, एक 54 था, एक 48 हुआ, तो 6,000 करोड़ घटा। दूसरी बात, अभी जो अभी आप लोग नहीं कर रहे, अभी जो 200 बोले कि कोरोना जांच सेंटर है, अब डिवाइड कर लीजिए ना भाई, 130 करोड़ की आबादी में 200 जांच घर क्या होता है, वो डिवाइड पहले। दूसरी बात ये जो बोले, अब भी मैं बता, नीति आयोग का फैसला हुआ कि हिंदुस्तान के सारे सदर हॉस्पिटल पीपी मोड पर चलेंगे। और मैं बता दूं, hazaribagh का 4 प्रखंड स्वास्थ्य केंद्र एनजीओ को दिया गया है, लेकिन अभी वो चल नहीं रहा है। पूरे जो नीति आयोग का फैसला है कि जितने सरकारी अस्पताल है पीपी मोड पर, फैसला हो चुका है, उसको इस बजट से कोई मतलब नहीं है। हेल्थ में जो है हम आगे बढ़ने के बाद और पीछे आएंगे। अभी जो कोरोना का टेस्ट देखिए, अभी हाल ही में hazaribagh में पकड़ा किस तरह लूट है, 1500 का किट आप ही लोग का कौन अखबार छापा था। तो ये सारा चीज़ जो है उसको देखते हुए बजट को जिस तरह प्रो पीपुल होना चाहिए वो प्रो पीपुल ना हो करके ये जनता पर भी, अभी तेल कौन नहीं खाता है, वो बड़े लोग भी खाते हैं, छोटे लोग भी खाते हैं, हम लोग भी खाते हैं। तेल सस्ता होना चाहिए, मसूर दाल सस्ता होना चाहिए। जबकि आप देख रहे हैं कि पूरे वर्ल्ड में सबसे अधिक महंगा अगर कहीं तेल है तो इंडिया में।
नहीं, गलत कहना है, ऐसी बात नहीं। अगर आप राशन के बारे में अगर बात करते हैं, खाद्य सामग्री के बारे में, तो निश्चित तौर पर बहुत बहुत विश्वास के साथ आपको कहना चाहेंगे कि जितना सामग्री अभी भारत देश में उपलब्ध है और जितने कम दर पे उपलब्ध है, शायद ऐसा कहीं और उपलब्ध हो पाएगा।
नहीं, अभी हम सिर्फ मसूर दाल और तेल का बात कर रहे हैं।
देखिए, व्यापार है और देश है और अर्थव्यवस्था है, एक जैसा कभी नहीं चलता है। हमेशा किसी भी चीज़ का जो व्यापार है कभी ऊंचा की ओर रहता है, कभी नीचा की ओर रहता है, भाव कभी बढ़ते हैं कभी घटते हैं। बढ़ने वाले बात पे तो आप लोग हो हल्ला मचाते हैं, घटने वाले बात पे आप लोग कभी आके बताते हैं कि यहाँ पे इसका दाम घट गया। सो अरे सारा कुछ जो है
भाई, कुछ घटे तब ना। अरे भाई मसूर दाल सस्ता कर देते, तेल सस्ता करते, सोना कर देते, महंगा
आप सिर्फ एक दाल के पे आप अटके हुए हैं, जबकि खाद्य सामग्री को अगर हम लोग जोड़ेंगे तो लगभग 2000 के ऊपर, 2000 से ज़्यादा प्रकार है। आप बताइए कि क्या सब में दाम बढ़ गया, किसी में घटता है किसी में बढ़ता है, ये सब बाजार से ये सब होता है। इसको आप
तो अभी 1-2 दिन बाद पता चलेगा कि किस
अगर ये दाल की बात कर रहे हैं, लेकिन लॉकडाउन लगने के बाद से स्कूल जब से बंद हुए हैं, बच्चों का एक ही सहारा है क्लास का, वो है ऑनलाइन क्लासेस। ऑनलाइन क्लासेस का मतलब हो गया इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स यानी मोबाइल। सरकार ने मोबाइल को महंगा कर दिया, चार्जर महंगा किया, हेडफोन महंगा कर दिया, जबकि आम लोगों की ज़रूरत बन गया है मोबाइल। क्या आपको लगता है ये सही डिसीजन है मोबाइल को महंगा करना? जबकि सरकार कम्युनिकेशन को सब तक पहुंचाना चाहती है, उसके बाद अगर इसको महंगा कर रही है तो बहुत लोगों के पहुंच से बाहर हो जाएगा वो अच्छे मोबाइल।
नहीं, ऐसा नहीं है कि महंगा हो रहा है, आप खुद, हाँ ठीक है, ये ऐसा नहीं है कि ये कोरोना को देखते हुए बढ़ाया गया है उसका।
सरकार ने ड्यूटी बढ़ाई है उस पर, आप देखिए। हाँ,
आप गौर करेंगे
कोरोना को लेकर नहीं, लेकिन बजट में उस पर जो ड्यूटी लगा दिया गया, एक्स्ट्रा ड्यूटी लगाया गया, मोबाइल पर भी लगाया गया।
इलेक्ट्रॉनिक सामान, इलेक्ट्रॉनिक गैजेट जो भी है, <clears throat> Electronic gadget अगर आप उठाकर देखेंगे पिछले कई वर्षों से, तो मांग के आधार पे, चूंकि इसका डिमांड जब बढ़ता है तो इसका प्रोडक्शन भी बहुत बढ़ाना पड़ता है, उसके पीछे खर्च भी बहुत पड़ता है, तो कुछ ना कुछ दाम में अंतर पड़ता है, हर एक साल पड़ता है।
लेकिन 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 अभी अभी सही ये समय था इस पे ड्यूटी बढ़ाने का कि ये दाम ये महंगे हो जाएं, मोबाइल, हेडफोन, जो भी इलेक्ट्रॉनिक सामान और भी है वो महंगे हो जाएं।
नहीं, ऐसा तो कोई महंगा नहीं हुआ जितना आप बता रहे हैं कि ये काफ़ी महंगा हो गया, ऐसा नहीं है, ऐसा कहीं भी नहीं है। और सब कुछ
दाम कुछ भी अगर बढ़ता है थोड़ा सा भी तो मिडिल क्लास पे असर होता है उसका। और मिडिल क्लास ही क्यों, नीचे के भी जो तबके के लोग हैं वो भी अभी मोबाइल यूज़ कर रहे हैं, सरकारी स्कूलों तक में पढ़ाई हो रहा है, ऑनलाइन क्लासेस चल रहे हैं, तो सरकार ने इसको महंगा किया है।
देखिए, इस बार जो है हम लोगों के यहाँ पे ऑनलाइन क्लासेस के कारण इसका डिमांड जो है काफ़ी ज़्यादा है, तो डिमांड को पूरा करने के लिए बहुत ऐसा सामान है जो भारत देश में अगर हमारे पास उपलब्धता कम है तो दूसरे देशों से उसको आयात भी करना पड़ता है। तो उस परिस्थिति में दाम का घटना बढ़ना कोई मायने नहीं रखता है। उपलब्धता सबसे बड़ी ज़रूरी बात है कि हमारे देश में अगर ये उपलब्ध नहीं है किसी भी कीमत पे तो एक बात बन सकता है, लेकिन हमको आज मोबाइल का ज़रूरत है, हेडफोन का ज़रूरत है, लेकिन वो हमारे पास उपलब्ध है। ये सबसे इम्पॉर्टेंट बात है आज के दौर में।
सीटू जी, जिस तरीके से दाम बढ़ाए गए, मोबाइल पे ड्यूटी लगाया गया या जो भी सामान के दाम बढ़े, आपको लगता है कि उस पर प्रॉपर वे में स्टडी नहीं किया गया और उनको बढ़ा दिया गया?
नहीं, वो तो वो बढ़ेगा ही। अभी मूल बिंदु को आप लोग टच नहीं करता। अभी कोरोना काल में आपका फेसबुक और गूगल के साथ सीबीएसई का जो एग्रीमेंट हुआ उसको देखिए ना भाई, क्या जरूरी था।
आप लोग तो अवसर सब ढूंढ रहे हैं, वही अवसर था। क्या एग्रीमेंट हुआ CBSE और फेसबुक और गूगल में? अब तो सब जगह पढ़ाई ऑनलाइन होगा। वो जो और ऑनलाइन होगा तो मजबूरी है कि आपका बच्चा अगर प्राइवेट स्कूल में पढ़ता है तो उसको मोबाइल और ईयरफोन ये सब आपको देना होगा, क्योंकि जो स्थिति अभी आ रहा है बाजार में, अभी आज ये बजट जो हुआ पेपरलेस हुआ, बजट पेपरलेस हुआ, पहला बजट है कि पेपरलेस हुआ।
पेपरलेस बजट है, पहला बजट है ये।
अच्छी बात, स्कूल को भी आप पेपरलेस कर दीजिए, लेकिन आप देखिए ये जिम्मेवारी किसकी है। आप संविधान में कहिएगा वेलफेयर स्टेट की बात है, फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन की बात है, क्लास 1 to 10। तो जब फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन की बात है तो हमको फोने से पढ़ना है, फोन आप हमको दीजिए, फोन हम क्यों कर देंगे? तो ये जो सारा ये कोई आज का बात है, अचानक बजट में फोन मांगा हो गया ये मांगा, ऐसा बात नहीं। इसके लिए पूरा एक ठो पूरा व्यवस्था किया गया है। अभी बहुत लोग तो ये भी नहीं जानता है कि फेसबुक, गूगल और CBSE के बीच में क्या एग्रीमेंट हुआ है। तो अभी धीरे धीरे सब अभी अब घबराते गए ना, इसमें आपको जितना 54 कंपनी है उसमें आपका वेयर हाउस है, FCI का वेयर हाउस, FCI का वेयर हाउस बिक जाएगा तो हम लोग अपना सामान कहाँ रखेंगे। अभी आप hazaribagh में है ना FCI का गोडाउन, जाके देखिए कितना चावल दाल जितना PDS है सारा अनाज PDS का FCI गोदाम से आता है। आप थोड़ा आंख बंद करके सोचिए, FCI गोदाम बंद हो गया तो इसका अनाज कहाँ से आएगा?
देखिए, जिस तरह की बातें ये बता रहे हैं, पहला तो ये सब होना असंभव है। इनका कहना है कि अगर FCI का गोदाम बंद हो गया तो अनाज कहाँ से आएगा। तो आपको क्या लगता है कि FCI का गोदाम अगर बंद हो गया तो सारे लोगों का अनाज खाना बंद हो जाएगा? सारा चीज़ का जो है वैकल्पिक व्यवस्था होता है और FCI का गोदाम जहाँ था वहीं पे है और वहीं पे रहेगा। आपका आरोप बिल्कुल बेबुनियाद है। अनाज का गोदाम से आप इस बजट को जोड़ रहे हैं।
बजट में प्रावधान किया गया 54 जो प्रावधान, आप लिस्ट उठा के देखिए ना भाई।
नहीं, आपके नज़र में तो अगर जो भारत देश का बजट और भारत देश का जो अर्थव्यवस्था है, आपके नज़र में तो लग रहा है कि बस कल हम सब कुछ ध्वस्त हो जाएगा। जिस तरह आपके कहने को तो सर
तो आप तो जो बोल रहे हैं कि हम ये सेल को बेचेंगे, रेल को बेचेंगे, गेल को बेचेंगे, मोबाइल को बेचेंगे, तो क्या दिखा रहा
अभी के आपके कह देने से ना कोई कंपनी बिक रही है, ना कोई कंपनी कहीं जा रही है। आप विपक्ष में हैं, आपको जितना आरोप लगाना है लगाइए।
ना?
नहीं,
हम लोग
बीमा तो बिक गया 74
सरकार ने ये कहा है, कुछ कंपनियों का नाम लिया है, IDBI bank है, उसमें shipping corporation of India LIC का IPO लेके आ रही है, ये
हिस्सेदारी दे रही है।
अरे बिजली सुनिए ना, बिजली
हिस्सेदारी दे रही है।
शब्दों का चयन जो
ट्रांसमिशन लाइन
हाँ, हिस्सेदारी दे
इनका
बिकेगा।
रही है। हाँ
जो कहना है कि बेच दे रही है, हिस्सेदारी दे रही है। हिस्सेदारी हम आपको पहले भी बता चुके कि किसी भी व्यापार में परिस्थिति जब भी बदलता है, हम अपने लाभ को अपने किसी भी दूसरे कंपनी में हम उसको लगाएंगे, वहाँ से और लाभ जनरेट होगा।
अरे भाई आप अपना कंपनी में लगाइए ना, सरकारी कंपनी में लगाइए, कौन आपको रोका? प्राइवेट को क्यों आप बेच रहे हैं उसका?
क्यों? वो भी भारत देश का अंग है।
नहीं, कैसे आएंगे वो तो। अब एक छोटा सा अभी आपको हम बता दे रहे हैं कि 2021 में 6,15,882 करोड़ रुपया का मुनाफा कमाया LIC। LIC का सबसे बड़ा अफसर होता है CMD है। अगर इस इनकम के पैसा से अपनी पत्नी के वो क्या बोलते हैं शादी का सालगिरह पे 15 रुपया का गुलाब फूल देना चाहे, दे सकता है? नहीं दे सकता। लेकिन यही अंबानी साहब अपनी पत्नी के जन्मदिन पर एयरक्राफ्ट गिफ्ट किए थे ना, वो अपना इनकम से किए थे। क्योंकि प्राइवेट कंपनी का जो इनकम होता है उनका अपना व्यक्तिगत इनकम होता है, वो पैसा को जो चाहे खर्चा करे। लेकिन सरकारी कंपनी का जो इनकम होता है वो इनकम सरकार का होता है, वो आप व्यक्ति का नहीं होता। वो जब भी खर्चा होगा देश हित में खर्चा होगा, चाहे वो उसके कंपनी में हो चाहे दूसरे कंपनी में हो, वो देश हित में खर्चा होगा, व्यक्ति हित में खर्चा, व्यक्ति हित या परिवार हित में खर्चा नहीं होता है।
सीटू जी, FDI की जहाँ तक बात है, सरकार ने 74% कर दिया है फॉरेन कंपनी जो यहाँ पर कर रही है, तो सरकार का कहना है कि उससे पैसा आएगा, फ्लो बढ़ेगा मनी का।
हाँ, कैसे पैसा, किसको पैसा दे रहे हैं आप? आपको मालूम है उन्हें
वो यहाँ पे उनका कहना है कि वो यहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़ाएंगे, एम्प्लॉइज को फैसिलिटी देंगे ज़्यादा।
क्या इंफ्रास्ट्रक्चर?
वो
आपको मैं बता रहा हूँ, 1956 में 5,000 करोड़ दिया गया था LIC को। कितना आज कितना पैसा, लाखों करोड़ तो आपको खाली दान दे रहा है जी। पैसा वहां लगाइए जो घाटे में है, जो खूब मुनाफा कमा रहा है वहां पैसा लगाने की क्या जरूरत है। माने काम करेगा हमारा आदमी। अभी मान लीजिए कि LIC को ही एक लीजिए, सबसे मेहनत कौन करता है? एजेंट करता है। और उसके बाद मुनाफा तो साल में जोड़ेगा, कितना पैसा कमाए, 100 रुपया, 74 रुपया हमको दे दो। पूरा काम नीचे से ऊपर तक सारा काम किया हमारा स्टाफ, हमारा कंपनी। अब मुनाफे के समय आ गया और अपना पूरा उठा के ले गया। ये सिर्फ LIC की बात हम नहीं करते, इतना सरकारी कंपनी है उस सब में क्या जरूरी है। आप 49% बेचिए ना, 51% रहने से आपका मालिकाना हक रहेगा। LIC में आप 49% बेचे, लेकिन पॉलिसी मेकिंग जो डिसीजन होता था वो LIC करता था। अभी 74% होगा। आप बोले कि हमको रोड को 100 करोड़ दो, हम तो पॉलिसी मेकिंग में है नहीं। 74% वाला बोले नहीं हम एक पैसा आपको नहीं देंगे, आप क्या कीजिएगा?
ये आपसे कहीं सहमत नहीं है, चाहे सरकार का विनिवेश का मामला हो, FDI का मामला हो।
देखिए, हम पहले भी बोल चुके हैं कि ये कभी भी सहमत नहीं होंगे।
अब इनको आपत्ति है कि LIC का पैसा रोड पे क्यों लग रहा है।
नहीं, ये आपत्ति नहीं हमको, एग्जाम्पल है कि
थोड़ा सा आप सीटू जी 2 मिनट।
एक, हाँ,
अभी आपने जैसा कहा कि LIC जो का जो प्रॉफिट है, इतनी बड़ी कंपनी है, उसका पैसा हम लोग NHI को दे रहे हैं। क्या भारत देश में सड़क का निर्माण नहीं हो रहा है? क्या भारत देश के लोगों को सड़क नहीं चाहिए? क्या आज के जो इस रफ्तार वाले दौर में जहाँ पे गाड़ियाँ 100 के स्पीड से चलती है, 4 लेन और 6 लेन नहीं चाहिए? तो हम अपने भारत देश के इंफ्रास्ट्रक्चर को, भारत देश का जो सड़क है या भारत देश का और भी जो सुविधा है, इसको हम कहाँ से बनाएंगे? हमारे मेहनत से जो कंपनी प्रॉफिट करके बहुत लाभ अर्जित किया है, उसी पैसा से हम बनाएंगे। सड़क हम बना रहे हैं,
तो फिर उसको बेच कहाँ रहे आप?
कैसे बेच रहे हैं? क्या सड़क बिकने वाली सड़क होती है?
नहीं नहीं नहीं, आप LIC का 74% FDI कर रहे हैं, यानी 74%
इसीलिए जहाँ तक कंपनियों की हिस्सेदारी बेचे जाने की बात है, वो पूरी तरह से गलत है। और इस बार का जो बजट है वो इस महामारी कोरोना से कैसे उभरे, इस पे पूरी तरह से ध्यान केंद्रित है। 35,000 करोड़ रुपए का बजट दिया गया है वैक्सीनेशन के लिए। ये भारत देश के लिए और यहाँ के नागरिकों के लिए बहुत बड़ी राहत का खबर है और ये होना भी चाहिए। और इसके लिए मैं धन्यवाद देना चाहूँगा अपने वित्त मंत्री जी को कि इतना देशवासियों के लिए ये कितने बड़े बजट केवल वैक्सीनेशन के लिए, इससे दो लाभ हैं। एक तो हम लोग स्वस्थ रह पाएंगे ही, और जो इतना बड़ा बजट है जो अन्य किसी कारणों से जो व्यापार नुकसान में गया है, वो इस बजट से जो स्वास्थ्य के क्षेत्र के जितने भी हमारे इस रोज़गार में लगे हुए हैं उनके लिए भी बहुत बड़ी राहत बड़ा भरा खबर है। उनके लिए, देशवासियों के लिए तो कोरोना वैक्सीन एक राहत भरी खबर है ही है, लेकिन स्वास्थ्य क्षेत्र में लगे रोज़गार, हॉस्पिटल्स या अन्य जितने भी जो भी संस्थाएं हैं उनको भी इससे लाभ होगा।
सीटू जी, निर्मला सीतारमन ने जो संसद में बयान दिया बजट पेश करते हुए, कहा कि यह किसानों के हित में सोचने वाली सरकार है। कई मुद्दों पर बातचीत की, कहा किसान का आय दुगना हो जाए, सरकार उस पर लगी भी, और MSP पे भी बात किया जिसको लेके किसान आंदोलन कर रहे हैं, काफ़ी हंगामा भी हो रहा है कृषि बिल को लेके, तो कहा कि उत्पादन लागत का 1.5 गुना हम उसको करने जा रहे हैं।
करने जा रहे हैं, है ना। दुगना तो 21 तक करना था, अभी बोले 1.5 गुना करने जा रहे हैं। और जहाँ तक बोलने की बात है किसानों के लिए है, किसानों, तभी तो आपको हम बोले ना कि उन्हीं का बजट में वो जो अलॉट किए हैं अगले वर्ष से 6,000 करोड़ कम है। अब आप खुद समझ सकते हैं कि 6,000 करोड़ रुपया बजट घटा देने से किसानों को फायदा हो जाएगा, तो ये मेरे समझ से परे है। उन्होंने जो आज बजट पेश किया 1,54,000 करोड़ अगले वर्ष दिए थे, इस बार 1,48,000, तो 6 लाख घटा ना। तो 6 लाख घटने से किसानों का कैसे फायदा होगा, ये हमारे समझ से परे है।
भाई अभिमन्यु जी, अभी मैं जब यहाँ स्टूडियो आ रहा था तो एक व्यक्ति मुझे मिले जो कह रहे थे कि उन्होंने गाड़ी 14 साल या 15-14 साल पहले लिया था और अभी तक 50,000 किलोमीटर ही चला पाए हैं। सरकार ने जो बजट में प्रावधान किया है इस बार, उसमें कमर्शियल व्हीकल 15 साल बाद व्हीकल जो है 15 साल बाद स्क्रैप हो जाएगा और जो ये जो आम लोगों का जो गाड़ी है, कार है, वो 20 साल बाद। उनका कहना है कि मैंने तो चलाया भी नहीं। आम जो आदमी है, मिडिल क्लास है, वो बहुत मुश्किल से गाड़ी लेता है, कम से कम 20, 22, 25 साल तो चलाता ही है, रखता ही है और मेंटेन रखता है। तो ये स्क्रैप वाली बात उन्हें समझ में नहीं आ रही है।
देखिए, ये मोटर व्हीकल एक्ट में भी है और इसका सीधा सीधी जो जुड़ाव है वो पर्यावरण से लेकर के है। जब देश दुनिया में इस तरह की बात आई कि वाहनों से जो है प्रदूषण हो रहा है और काफ़ी लोग बीमार पड़ रहे हैं, तो एक प्रक्रिया ये निकला कि जो जिसको हम लोग Bharat stage 1, Bharat stage 2, Bharat stage 3 बोलते हैं, इसी प्रणाली के तहत गाड़ियों का रोड पे परिचालन होता है। अब ये अलग बात है कि हम गाड़ी खरीद लिए, उसको हम चलाए ही नहीं, तो ये नहीं चला, ये तो जो नहीं चलाए आप उनकी बात कर रहे हैं। लेकिन आप देखिए कि इसी भारत देश में और बहुत ऐसी गाड़ी है जो कि कमर्शियल व्हीकल है या प्राइवेट व्हीकल है या ऐसा गाड़ी जो लोग भाड़ा पे चलाते हैं और वो जो है 2-2 लाख 3-3 लाख किलोमीटर चल गया है, वो गाड़ी फिर जो है वो धुआं देता है, जिससे पर्यावरण को नुकसान होता है, बच्चे खांसते हैं और बुजुर्गों को दिक्कत होती है। तो ये एक प्रक्रिया है कि, और ये पहले से लागू प्रक्रिया है कि जो 15 साल का गाड़ी है उसको फिर स्क्रैप किया जाएगा और जो पर्सनल व्हीकल जो है, जो हम लोग चढ़ते हैं, 15 साल के बाद पुनः उसको 5 साल का एक बार और एक्सटेंशन मिलता है। अगर गाड़ी का फिटनेस है तो मोटर व्हीकल एक्ट के तहत एक बार उसको पुनः और उसको एक्सटेंशन मिलता है।
सीटू जी, ये सही है स्क्रैप पॉलिसी जो सरकार की है ये गाड़ियों को लेके?
अगर ये नहीं करेंगे तो नया गाड़ी कहाँ से बिकेगा, ये भी तो सोचना होगा ना। तो नया गाड़ी बिके उसके लिए सब किया जा रहा है। अब पर खाली गाड़ी से ही प्रदूषण होता
सीटू जी हमारे सारे बातों से सहमत हैं। सीटू जी मानते हैं कि LIC profit में है, सीटू जी मानते हैं कि रोडों का निर्माण हो रहा है, सीटू जी मानते हैं कि नया गाड़ी जो है खूब बिक रहा है। मतलब सीटू जी पूरी तरह से मानते हैं कि जो इस बार का भारत जिसका जो बजट है और जो इस बार का जो हम लोगों का अर्थव्यवस्था है वो जो है पटरी पर है और वो रफ्तार पर है। इसको सीटू जी स्वीकार करते हैं, नए गाड़ियों का निर्माण को ये स्वीकार करते हैं, बिक्री को स्वीकार करते हैं, नए रोड का निर्माण को स्वीकार करते हैं, LIC मेरा प्रॉफिट में है ये स्वीकार करते हैं, NHI petroleum company profit में, ये भी स्वीकार करते हैं। तो इस बात का निष्कर्ष यही निकलता है कि भारत देश का जो इस बार का बजट है, भारत देश की जो अर्थव्यवस्था है वो सही पटरी पर जा रही है। और मैं सीटू जी से पुनः आग्रह करूंगा कि सीटू जी, आप जो हकीकत है उसको स्वीकारते हुए आप इस बात को स्वीकार करिए कि इस बार का जो कोरोना महामारी के बावजूद जो हमारे वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन जी ने जो बजट पेश किया है वो बहुत ही तहे दिल से स्वीकार करने योग्य है, काबिल तारीफ है।
सिट्टू जी, प्रोग्राम खत्म करने का समय आ गया, आपसे जानना चाहेंगे ये जो कह रहे हैं उस पर कोई टिप्पणी देना चाहेंगे आप?
तो बस एक लाइन का टिप्पणी, हम तो स्वीकार करते हैं कि हमारा सारे कंपनियों फायदे में है, बस हमको असहमति यहाँ है कि फायदे वाला कंपनी आप अपने दोस्तों को बेच क्यों रहे हैं।
ये बहस ये
शब्दों का चयन है, मैंने पूर्व में भी कहा, बेचना और उसके लाभ को कहीं पे लगाना, इन्वेस्ट करना अपने ही देश के कंपनी में।
असहमति हमारा यही है।
हमारा जो देश का पैसा है दुबई के कोई कंपनी में नहीं लग रहा है, भारत देश के ही कंपनी में लग रहा है। निश्चित तौर पर ये भी कंपनी लाभ में है, वो पैसा लगने से वो भी कंपनी में लाभ होगा और जब ज्यादा लाभ होगा तो भारत देश को उससे फायदा होगा।
जब पक्ष और विपक्ष दोनों साथ हो तो जाहिर है यह बहस रुकने वाली नहीं, थमने वाली नहीं है। बहुत बहुत शुक्रिया आप दोनों का कि स्टूडियो में अपना कीमती समय दिया। ये थे हमारे साथ दो अतिथि जिन्होंने इस बहस में भाग लिया। अगली बार फिर किसी नए मेहमान के साथ आपसे मिलता हूँ। धन्यवाद।